जंगल में आग लगने के बाद वहां रहने वाले जीवजन्तूओं पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है गाजील के जंगलों में हर साल आग लगते रहती है 2015 के बाद पिछले साल भी वहां भीशन आग लगी थी इसी आग में जुलस गया था ये कच्छुआ आग का शिकार हुए इस कच्छुए की बॉडी का 85% हिस्सा जल गया था इतनी बुरी हाल में 40 दिनों तक रहने के बाद 5 लोगों के बचाव दल को ये कच्छुआ जिन्दा मिला था उन्होंने इसका नाम फ्रेडी रखा था इसकी बुरी हालत देख्टे अनिमल रेस काईवर्स ने उसकी मदद करने का फैसला किया ब्राजील के सिस्रो मोरेस जोकी तीन डी डिजाइनर हैं उन्होंने कच्छुए के लिए तीन डी स्किन इमेज बनाई जिसे ब्राजील के सर्जन पॉलो मियमाटो ने शेल का रूप दे फ्रेडी के उपर फिक्स कर दिया इसके बाद उसे नैचुरल लुक देने के लिए टीम ने यूरी कालडेरा की मदद ली जिन्होंने उसके शेल को पेंट कर रियल लुक दिया आज फ्रेडी आम कशुए की तरह ही दिखता है जंगल की आग के बाद 40 दिन भूखे जिन्दा रहना जहां उसकी किस्मत थी वहीं तकनीक ने भी उसकी लाइफ को आसान करने में काफी मदद की